नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राघवेंद्र, स्वागत है आप सभी का इन खबर पर। हमारे समाज में धर्म को काफी अहमियत दी जाती है। भारत को मंदिरों का देश भी कहा जाता है। देश में मंदिरों की तादाद को देखते हुए ऐसा कहना गलत नहीं है। रीति रिवाजों और परंपराओं को देखते हुए अपने देश में धर्म गुरुओं को भी उचित सम्मान दिया जाता है। कथावाचकों को सुनने के लिए हजारों लाखों की तादाद में लोग जुटते हैं। आजकल छतरपुर स्थित बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री और मोटिवेशनल स्पीकर एवं कथावाचक जया किशोरी काफी चर्चा में होती हैं। दोनों कथावाचकों के अक्सर कार्यक्रम होते रहते हैं। सवाल उठता है कि पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री और जया किशोरी मुफ्त में कथावाचन करती हैं या फिर इसके लिए फीस लेते हैं। छतरपुर स्थित बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री हनुमंत कथा के लिए बिहार गए थे। उनकी यात्रा और कार्यक्रम विभिन्न वजहों से काफी चर्चा में रही। उनके कार्यक्रम में लाखों की संख्या में लोग उमड़ पड़े, जिन्हें संभालना मुश्किल हो गया था। वहीं जया किशोरी ने भी खुद को बतौर मोटिवेशनल स्पीकर और कथावाचक स्थापित कर लिया है। विभिन्न वजहों से अक्सर इन दोनों की तुलना आपस में होती रहती है, फिर चाहे वह पढ़ाई लिखाई का मामला हो या फिर कमाई और अपने कार्यक्रम के लिए फीस लेने की बात हो। बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के कार्यक्रम में बड़ी तादाद में लोग उमड़ते हैं। बिहार की राजधानी पटना में आयोजित हनुमंत कथा इसका जीता जागता उदाहरण है। उनकी कथा को सुनने के लिए इतनी बड़ी तादाद में लोग उमड़ पड़े कि पुलिस प्रशासन के लिए लाखों लोगों को संभालना मुश्किल हो गया। पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री देश के विभिन्न हिस्सों में जाकर कथावाचन करते रहते हैं। बागेश्वर धाम सरकार पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री को पर्ची वाले बाबा के नाम से भी जाना जाता है। वह दिव्य दरबार लगाते हैं और लोगों के नाम की पर्चियां निकालकर उनको उनकी समस्याओं से न केवल अवगत कराते हैं बल्कि उसका निदान भी बताते हैं। उनके लिए इस क्रियाकलाप को लेकर कई लोग इस चीज पे सवाल उठा चुके हैं। अब सवाल उठता है कि बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री कथावाचन के कार्यक्रम के लिए कितनी फीस लेते हैं, मतलब बागेश्वर सरकार का कथा कहने के लिए कितना पैसा लेते हैं। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि बागेश्वर धाम सरकार कथावाचन के लिए एक भी रुपया नहीं लेते हैं। उनकी एक ही शर्त होती है कि वह जहां कथावाचन करें उसके लिए मुकम्मल व्यवस्था रहे, मसलन लोगों के बैठने के लिए टेंट, सामियाने की उचित व्यवस्था हो। पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने तकरीबन एक साल पहले कथावाचन के लिए फीस लेने को लेकर स्थिति साफ की थी। उन्होंने कहा था कि कथाओं की तारीख वर्ष 2023 तक का शेड्यूल पूरा फुल है। उन्होंने कहा था कि वह कथावाचन के लिए कभी दक्षिणा नहीं मांगते हैं, वह सिर्फ व्यवस्था चाहते हैं, खासकर टेंट, सामियाने और अन्नपूर्णा भंडारे के लिए सहयोग दिया जाए। अब वहीं बात करें मोटिवेशनल स्पीकर और युवा कथावाचक जया किशोरी की, तो मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार जया किशोरी अपने कार्यक्रम के लिए नौ लाख पचास हजार रुपए चार्ज करती हैं। इनमें से सवा चार लाख रुपए एडवांस में देना होता है, बाकी की रकम कथावाचन और प्रवचन के बाद वो लेती हैं। इस तरह जया किशोरी का कार्यक्रम आयोजित कराना थोड़ा महंगा होता है। मान लीजिए जया किशोरी एक महीने में यदि चार से पांच कार्यक्रम करती हैं तो नौ लाख पचास हजार रुपए के हिसाब से चालीस से पचास लाख रुपए वह बतौर फीस लेती हैं। इस तरीके से वह आईआईटी, आईआईएम पास युवाओं से ज्यादा कमाई करती हैं। बता दें कि जया किशोरी अक्सर कथावाचन में व्यस्त रहती हैं। फिलहाल इस जानकारी में इतना ही। आप सबकी क्या राय है इस पे, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।